अपने उद्देश्य में ईमानदारी से लगे रहना ही सफलता का रहस्य है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 3 सितंबर और देखेंगे सारे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी। तो इस वीडियो को पूरा बहुत ध्यान से देखिएगा, लास्ट में क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो की PDF फाइल वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें online study point search करके हमें फॉलो कर सकते हैं। और मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँ, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पर बनाए गए करेन्ट अफेयर्स वीडियोज़ बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। तो यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में 5 बजे करेन्ट अफेयर्स वीडियोज़ मिलती रहे। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक करके हौसला बढ़ाइएगा, साथ ही साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर के। पहला क्वेश्चन है, एशियन गेम्स 2018 में समापन समारोह में भारत की ध्वजवाहक कौन बनी है? तो इसको मैं हालांकि बता चुका हूं, लेकिन एक बार रिवीजन कर देता हूं आपका, ताकि आपको चीज़ें कंठस्थ हो जाए। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी, रानी रामपाल। ठीक है, देखिए दोस्तों आपको बता दें कि जो भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल को 18वें एशियाई खेलों के समापन समारोह के लिए भारतीय दल का ध्वजवाहक चुना गया है। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि भारतीय ओलंपिक संघ के जो अध्यक्ष हैं वर्तमान में नरिंदर बत्रा ने इस संबंध में इसकी जानकारी दी है। और आपको बता दें कि 23 साल की रानी की कप्तानी में भारतीय महिला हॉकी टीम ने 20 साल के पदकों का सूखा खत्म करते हुए रजत पदक जीता है। तो इस बार जो है तो भारतीय महिला हॉकी टीम ने इस बार रजत पदक जीता है। ठीक है, और आपको बता दें कि दोस्तों यहाँ पे कि नीरज चोपड़ा जो हैं, इन, इन्होंने जो तो उद्घाटन समारोह के लिए स्टार फेंक जो, अ, जेवलिन थ्रोवर है नीरज चोपड़ा को भारतीय दल का ध्वजवाहक चुना गया था। ठीक है, ये दोनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे ये भी पूछा जा सकता है आपसे क्वेश्चन कि एशियन गेम 2018 में जो है तो उद्घाटन समारोह के ध्वजवाहक कौन थे? तो वो थे भाला फेंक जेवलिन थ्रोवर नीरज चोपड़ा। और जो है तो इसके समापन समारोह की ध्वजवाहक कौन बनी? तो हॉकी की कैप्टन महिलाओं की टीम की रानी रामपाल जो है तो बनी है। तो ये आप फैक्ट याद रखिए। उसके अलावा मैं एशियन गेम 2018 से जितने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों आज मैं वीडियो कल बना चुका हूँ, तो आप या तो यहाँ पे आई बटन पे जस्ट अभी क्लिक होगी तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, या फिर चैनल के वीडियोस में जाके प्ले लिस्ट में जाके देख लीजिए, और लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो वहाँ पे भी आप देख सकते हैं। जरूर देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो एशियन गेम 2018 सारे क्वेश्चन मैं कवर किया हूँ। ठीक है, उसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि पहली बार जो एशियन गेम 2018 में कौन कौन से खेल शामिल किए गए थे, तो ई स्पोर्ट्स और कैने पोलो, ये दो जो खेल हैं दोस्तों एशियन गेम 2018 में पहली बार ये खेल जो तो आयोजित हुए हैं। तो ये फैक्ट भी एग्जाम में पूछा सकता है कि पहली बार एशियन गेम 2018 में कौन से खेल शामिल किए गए, तो ई स्पोर्ट्स और कैने पेलो पोलो और वीडियो गेम जैसे हो गए ई स्पोर्ट्स में आएंगे। ठीक है, इसके अलावा आपको बता दें कि इसका जो शुभंकर था भिन्न भिन्न काका और अतुंग, ये मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। और एशियन गेम 2018 का ध्येय क्या है? ध्येय वाक्य था एशिया ही, एशिया की ऊर्जा। ठीक है, एशिया की ऊर्जा।
और उसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि 45 देशों ने पार्टिसिपेट किया था इसमें, 45 कंट्रीज़ ने, और 40 खेलों की चार सौ पैंसठ स्पर्धाएँ जो है तो इसमें खेली गई हैं, ठीक है। और 18 अगस्त से 2 सितंबर तक ये खेल आयोजित हुआ है इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और पालेमबांग में। तो ये सारे फैक्ट आप याद रखिएगा, एग्जाम में अक्सर पूछे जाएंगे, आगामी जितने भी एग्जाम होने वाले हैं एशियन गेम्स से रिलेटेड, ठीक है। इसी तरह मैं प्रत्येक क्वेश्चन में आपको एक्स्ट्रा फैक्ट बताऊंगा, तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज टारगेट रखते हैं चौदह हज़ार लाइक्स का। आप लोग लाइक्स बिल्कुल नहीं करते, पता नहीं क्या प्रॉब्लम है। मेरे वीडियोस में कुछ कमी रहती है तो आप बताइए, ज़रूर बताइए, लेकिन यदि हौसला बढ़ाने के लिए, उत्साहवर्धन बढ़ाने के लिए लाइक कर दिया करें दोस्तों। आपके लाइक से हमारा, हमको लगता है कि आप सपोर्ट कर रहे हैं, आपको वीडियो पसंद आ रही है और मेरी मेहनत जो है सार्थक हो रही है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सुप्रीम कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश, जो नए चीफ जस्टिस कौन होंगे, ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आगामी एग्जाम्स के लिए। तो सुप्रीम कोर्ट के जो नए मुख्य न्यायाधीश होंगे दोस्तों, वो होंगे रंजन गोगोई, ठीक है। अब ये रंजन गोगोई तो होंगे, ये तो ठीक है, बहुत इजी क्वेश्चन हो गया, लेकिन ये पूछा जाएगा कौन से नंबर के बनेंगे, तो छियालीसवें नंबर के नए चीफ जस्टिस बनेंगे उच्चतम न्यायालय के, ठीक है। और इससे पहले कौन थे? दीपक मिश्रा थे पैंतालीसवें नंबर के, उन्हीं का स्थानीय लेंगे रंजन गोगोई। और आपको बता दें कि रंजन गोगोई जो असम से हैं, ठीक है, ये असम से हैं। और यहाँ पे बात करें हीरालाल जे कानिया के दोस्तों, तो हीरालाल जे कानिया जो भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश, ठीक है, भारत के पहले चीफ जस्टिस कौन थे? हीरालाल जे कानिया, ठीक है। और यहाँ पे बात करें डॉक्टर नागेंद्र सिंह की, दोस्तों डॉक्टर नागेंद्र सिंह अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम भारतीय न्यायाधीश थे, ठीक है, प्रथम भारतीय न्यायाधीश यानी अध्यक्ष थे डॉक्टर नागेंद्र सिंह, यानी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के प्रथम भारतीय न्यायाधीश कौन बने थे? अध्यक्ष डॉक्टर नागेंद्र सिंह। थोड़ा सा आपको सुप्रीम कोर्ट के बारे में बता देता हूँ, अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। दोस्तों सुप्रीम कोर्ट की जो स्थापना है भारतीय संविधान के आर्टिकल 124 के तहत 1950 में जो तो भारतीय सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी, जो देश का शीर्ष न्यायालय और अंतिम न्यायालय भी है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे पूछा जाता है कि स्थापना के समय कितने न्यायाधीश थे, तो सात अन्य सात न्यायाधीश होते थे और एक मुख्य न्यायाधीश। किंतु जो दोस्तों आपको बता दें कि वर्तमान में एक मुख्य न्यायाधीश तथा तीस अन्य न्यायाधीश से मिलकर सर्वोच्च न्यायालय का गठन किया जाता है, ठीक है। और एक मुख्य न्यायाधीश जो बने हैं रंजन गोगोई, ठीक है, रंजन गोगोई, और तीस अन्य न्यायाधीश होते हैं। और संसद को अधिकार है कि वो न्यायाधीशों की संख्या को निश्चित करता है। और इसके अलावा आपको बता दें कि न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है सर्वोच्च न्यायालय की न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। और सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश इस प्रसंग में राष्ट्रपति को परामर्श देने के पूर्व अनिवार्य रूप से चार वरिष्ठतम न्यायाधीशों के समूह से परामर्श प्राप्त करता है और प्राप्त परामर्श के आधार पर ही राष्ट्रपति जो तो परामर्श देते हैं, ठीक है, राष्ट्रपति को परामर्श देते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट के नए जो अपने उच्चतम न्यायालय के चीफ जस्टिस बनेंगे वो बनेंगे रंजन गोगोई। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप बिल्कुल इसको याद रखिएगा। इससे पहले दीपक मिश्रा, और ये आप क्रम याद रखिएगा, छियालीसवें नंबर के बनेंगे रंजन गोगोई, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, विश्व युवा मुक्केबाजी में साक्षी चौधरी ने कौन सा पदक जीता है?
दोस्तों, विश्व युवा मुक्केबाजी में साक्षी चौधरी ने जीता यहाँ पे गोल्ड मेडल, यानी ऑप्शन ए राइट है। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट में जो है संपन्न विश्व युवा मुक्केबाजी में साक्षी चौधरी ने संतावन किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक जीता। कितने किलोग्राम में? संतावन किलोग्राम में, 57 में, ये याद रखिएगा। और साक्षी के अलावा अनामिका जो है और मनीषा को फाइनल में हार के साथ रजत पदक से संतोष करना पड़ा है। और भारतीय युवा मुक्केबाजों ने यहाँ दो स्वर्ण, दो रजत और छः कांस्य पदक अपने नाम किए हैं। तो विश्व युवा मुक्केबाजी में साक्षी चौधरी ने कौन सा मेडल जीता है? तो इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। और ये कहाँ पे हुआ है ये भी आपको याद रखना है, तो हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट में हुआ है विश्व युवा मुक्केबाजी, ठीक है। ये भी यहाँ पे पूछा जा सकता है कहाँ पे आयोजन हुआ है, तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एशियन गेम दो अठारह में भारत ने कुल कितने मेडल जीते हैं? तो एशियन गेम दो अठारह में भारत ने टोटल कितने मेडल जीते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सिक्सटी नाइन। देख देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि एशियाई खेलों के इतिहास में भारत का अब तक का सबसे दमदार प्रदर्शन रहा है और भारत ने जकार्ता में संपन्न अठारहवें एशियाई खेलों में कुल 69 मेडल जीते हैं और पदक तालिका में आठवें स्थान पर रहा है। तो ये पूछा जा सकता है कि इस पदक तालिका में कौन से नंबर पर था, तो आठवें स्थान पर था, एट्थ पोजीशन पर। और भारत जो तो 69 मेडल में 15 गोल्ड, 24 रजत और 30 कांस्य पदक जीते हैं। और भारत 15 स्वर्ण उन्नीस सौ इक्यावन दिल्ली एशियाई खेलों में जीते गए स्वर्ण के बराबर है, ठीक है। और दोस्तों को बता दें चीन जो है पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर है, टॉप पर है 289 मेडल्स के साथ। 132 मेडल्स इसमें चीन ने जीते हैं, 92 रजत और 65 कांस्य। और दूसरे और तीसरे स्थान पर जो तो जापान सेकंड नंबर पर, थर्ड नंबर पर कोरिया रहा है, ठीक है। तो एशियन गेम्स दो अठारह में भारत ने टोटल कितने मेडल जीते? 69 मेडल्स। इसमें जो है तो आपको बता चुका हूँ कि 15 स्वर्ण, 24 रजत और 30 कांस्य पदक भारत ने जीते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। छठी पूर्व एशिया शिखर सम्मेलन आर्थिक मंत्रियों की बैठक कहाँ हुई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सिंगापुर में, यानी ऑप्शन ए राइट है। देखिए दोस्तों आपको बता दें छठवीं पूर्व एशिया शिखर सम्मेलन आर्थिक मंत्रियों की बैठक भारत पंद्रहवीं भारत आसियान आर्थिक मंत्रियों की बैठक जो एक सितंबर को सिंगापुर में संपन्न हुई है। और इस बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व जो दोस्तों केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री सुरेश प्रभु ने किया था, ठीक है। और छठवीं पूर्व एशिया आर्थिक मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता सिंगापुर के व्यापार उद्योग मंत्री चान चुन सिंह ने की है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों इस बैठक में दस आसियान देशों और उनके आठ संवाद भागीदारों ऑस्ट्रेलिया, चीन, भारत, जापान, दक्षिण कोरिया, न्यूजीलैंड, रूस और अमेरिका के आर्थिक मंत्रियों ने भाग लिया था, ठीक है। तो छठी पूर्व एशिया शिखर सम्मेलन के आर्थिक मंत्री की बैठक कहाँ हुई है? ये दोस्तों सिंगापुर में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्सौल और काठमांडू के बीच रेलवे लाइन के प्रारंभिक सर्वेक्षण में किन दो देशों के बीच जो तो समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुए हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए और बी दोनों, ठीक है, भारत और नेपाल के बीच। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि भारत और नेपाल ने रक्सौल यानी बिहार से और काठमांडू के बीच ब्रॉड गेज रेल लाइन पर प्रारंभिक इंजीनियरिंग सह यातायात सर्वेक्षण पर एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। आपको बता दें कि नेपाल में जो भारतीय राजदूत हैं मंजीव सिंह पुरी, ठीक है, नेपाल में भारत के राजदूत कौन है? मंजीव सिंह पुरी ने। और नेपाल के शारीरिक योजना और कार्य मंत्रालय के सचिव जो है मधुसूदन अधिकारी ने काठमांडू में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, ठीक है। और बात करें यहाँ पे नेपाल की दोस्तों, तो नेपाल के जो वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं वो के पी शर्मा ओली, प्राइम मिनिस्टर हैं के पी शर्मा ओली। और बात करें यहाँ पे प्रेसिडेंट की, तो वो हैं विद्या देवी भंडारी। और करेंसी है नेपाली रुपया, ठीक है। तो रक्सौल जो कि बिहार में है और काठमांडू के बीच रेलवे लाइन प्रारंभिक सर्वेक्षण पर किन दो देशों के बीच समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुए हैं? तो भारत और नेपाल के बीच हुए हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। इंडियन बैंक बैंक एसोसिएशन के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सुनील मेहता को। किसको? सुनील मेहता को। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि इंडियन बैंक एसोसिएशन ने 2018-19 के लिए नए अध्यक्ष रूप में पंजाब नेशनल बैंक के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी सुनील मेहता को चुना है, ठीक है। और इसके अलावा आपको बता दें कि आईबीए की यानी इंडियन बैंक एसोसिएशन ने डिप्टी चेयरमैन के रूप में बैंक ऑफ इंडिया के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी दीन बंधु महापात्रा को चुना। डिप्टी चेयरमैन किसको चुना है? दीन बंधु महापात्रा को। और आपको बता दें कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के जो चेयरमैन है वर्तमान में रजनीश कुमार। और दोस्तों रजनीश कुमार के अलावा फेडरल बैंक के जो प्रबंध निदेशक है श्याम श्री श्रीनिवासन और आईबीए के डिप्टी चेयरमैन के रूप में बने रहेंगे, ठीक है। तो कौन कौन? एसबीआई के चेयरमैन रजनीश कुमार और फेडरल बैंक के प्रबंध निदेशक श्याम श्रीनिवासन आईबीए के डिप्टी चेयरमैन के रूप में बने रहेंगे, ठीक है। और माधव नायर जो है कंट्री प्रमुख और मुख्य कार्यकारी अधिकारी मसर बैंक पीएससी को दो हज़ार अठारह उन्नीस के लिए एसोसिएशन के मानद सचिव के रूप में निर्वाचित किया गया है। तो इंडियन बैंक एसोसिएशन के नए अध्यक्ष रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर है दोस्तों पंजाब नेशनल बैंक के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी सुनील मेहता जी को, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं कल की वीडियो का आंसर, कल का उत्तर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था एशियाई खेल अठारह में जिनसन जॉनसन ने पुरुषों के 1500 मीटर रेंज में कौन सा पदक जीता था? तो इन्होंने जीता था गोल्ड मेडल। सभी लोगों ने राइट आंसर दिया था, सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का सवाल जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आगामी एग्जाम्स के लिए। बिम्स्टेक का नया चेयरमैन, नया अध्यक्ष कौन बन गया है? आपके पास ऑप्शन दे रखे हैं, आपको राइट आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना है। और साथ ही साथ बिम्स्टेक के बारे में जो भी मैं आपको जानकारी दिया हूँ, जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट क्वेश्चन आपको बताया हूँ, सारे जो तो आपको लिखना है। बिम्स्टेक की स्थापना कब हुई थी, मेंबर कौन है, पहला सम्मेलन कहाँ हुआ था, अभी हाल ही में कहाँ हुआ और इससे पहले का कहाँ होगा, नेक्स्ट कहाँ होगा, ये सारी चीज़ें तो मैं आपको बताया हूँ, ठीक है। और उस और बिम्स्टेक में जो कंट्रीज़ हैं उनकी उनकी डिटेल भी बताया हूँ मैं।
तो मेरे बताने से क्या फ़ायदा होगा, आप लोग कमेंट तो करते नहीं हैं, पता नहीं। तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर किया करिए, आप लोग पूरी डिटेल के साथ ऐसे एक लाइन में कमेंट कर देते हैं, इससे फ़ायदा थोड़ी होगा। आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है इससे रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट, तो आपको वो सब भी पता होना चाहिए ना। और वो सब पत, तब तब पता होगा जब आप लोग बिल्कुल डिटेल के साथ लिखेंगे, आपको चीज़ें याद रहेंगी, ठीक है। तो आपको आ, मेरी बातें कड़वी लग सकती हैं, लेकिन यही सच है दोस्तों। प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा सभी लोग, साथ ही साथ यदि वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा और इससे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। पढ़ाई करिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, all the best, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।